नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel GK by Sonu sir पर। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हरियाणा डिस्ट्रिक्ट सोनीपत के बारे में। जैसा आप सभी को पता है कि हमने आने वाले सभी हरियाणा के एग्जाम के लिए एक मुहिम चला रखी है डिस्ट्रिक्ट वाइज हरियाणा। तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। हाँ जी, आज का सेशन रहेगा Sonipat district के बारे में। सोनीपत से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। सोनीपत की अगर बात की जाए, हाँ जी बच्चा, सोनीपत की स्थापना हुई थी 22 दिसंबर 1972 को। सोनीपत की स्थापना कब हुई थी भाई? 22 दिसंबर 1972 को सोनीपत की स्थापना हुई थी। एक बार एग्जाम में पूछा गया था। जो सोनीपत रहेगा इसे हरियाणा की, हरियाणा की सोने की नगरी कहते हैं। हरियाणा की सोने की नगरी कहते हैं भाई। तो सोने की नगरी किसे कहते हैं? सोनीपत को कहा जाता है हरियाणा में सोने की नगरी। एक बार एग्जाम में पूछा गया था सोना हरियाणा में सबसे ज्यादा कहाँ पाया जाता है? तो सोना पाया जाता है नारायणगढ़ में। नारायणगढ़ अंबाला में पाया जाता है सोना। सोने की अगर बात की जाए, सोना हरियाणा में कहाँ पाया जाता है? नारायणगढ़ अंबाला डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पाया जाता है भाई? नारायणगढ़ अंबाला डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है हरियाणा में। सोने की अगर बात की जाए तो सोने की नगरी के, किसे कहा जाता है? सोनीपत को। हाँ जी, सोनीपत की अगर बात की जाए, इसका पुराना नाम क्या रहेगा? प्राचीन नाम की अगर बात की जाए, प्राचीन नाम रहेगा, हाँ जी प्राचीन नाम रहेगा बच्चा इसका सोनप्रस्थ। क्या रहेगा? सोनप्रस्थ रहेगा। इसका पुराना नाम क्या रहेगा? सोनप्रस्थ रहेगा। सोनीपत के पुराने नाम की अगर बात की जाए क्या रहेगा? सोनप्रस्थ रहेगा। एक बार एग्जाम में पूछा गया था हरियाणा में जो पांडवों ने, पांडवों ने कौरवों से कितने गांव मांगे थे? 5 गांव मांगे थे। इन 5 गांव में उनमें से एक क्या रहेगा? सोनप्रस्थ रहेगा। हाँ जी, कौन सा रहेगा? सोनप्रस्थ रहेगा। कौन कौन से गांव मांगे थे? पानप्रस्थ, सोनप्रस्थ, बागपत, तिलपत और एक इंद्रप्रस्थ। उन पांचों गांवों में से कौन सा रहेगा? सोनप्रस्थ रहेगा, जिसको हम सोनीपत के नाम से जानते हैं। सोनीपत की अगर बात की जाए, हाँ जी, जो सोनीपत रहेगा, इस सोनीपत की अगर बात की जाए, जो सोनीपत रहेगा इसको हरियाणा की, हरियाणा की एजुकेशन, एजुकेशन सिटी कहते हैं। इस सोनीपत को हरियाणा की एजुकेशन सिटी कहा जाता है। एक बार एग्जाम में पूछा गया था। हाँ जी, क्वेश्चन क्या रहेगा? हरियाणा की साइकिल सिटी किसे कहते हैं? तो हरियाणा की साइकिल सिटी एग्जाम में पूछा जाता है। हरियाणा की साइकिल सिटी किसे कहते हैं? सोनीपत को कहते हैं। हरियाणा की साइकिल सिटी किसे कहते हैं भाई? सोनीपत को कहते हैं हरियाणा की साइकिल सिटी। हाँ जी, नेक्स्ट रहेगा और इंपॉर्टेंट रहेगा, हरियाणा में, हरियाणा में हर्षवर्धन कालीन, हर्षवर्धन कालीन ताम्र मुद्राएं कहां से मिली थी? तो हरियाणा में हर्षवर्धन कालीन जो ताम्र मुद्राएं मिली थी वो सोनीपत से मिली थी। वो कहां से मिली थी भाई? वो सोनीपत से मिली थी। हर्षवर्धन कालीन मुद्राओं की अगर बात की जाए वो हरियाणा में, आपसे एग्जाम में पूछेगा कहां से मिली थी?
वो सोनीपत से मिली थी। हर्षवर्धन जो हमारे थानेसर कुरुक्षेत्र के राजा रहेंगे, उनका संबंध कहाँ से रहेगा? थानेसर कुरुक्षेत्र उनकी राजधानी हुआ करती थी, परंतु उनकी ताम्र मुद्राएं कहाँ से मिली है? Sonipat district हरियाणा से मिली है। एक बार एग्जाम में पूछा गया था। हाँ जी, क्वेश्चन क्या रहेगा? सेसरिया पर लेटे, शेष सरिया पर लेटे भगवान विष्णु की मूर्ति कहां से मिली है? तो भगवान विष्णु की मूर्ति मिली है फैजिलपुर, फैजिलपुर गांव सोनीपत से। फैजिलपुर गांव सोनीपत से मिली है। सेसरिया पर लेटे भगवान विष्णु की मूर्ति की अगर बात की जाए तो कहां से मिली है? फैजिलपुर विलेज रहेगा, सोनीपत में रहेगा। एक बार एग्जाम में पूछा गया था। सतकुंभा तीर्थ हरियाणा में कहां रहेगा? सतकुंभा तीर्थ हरियाणा में कहां रहेगा बच्चा? सोनीपत में रहेगा। सतकुंभा तीर्थ एग्जाम में क्वेश्चन आता है। सतकुंभा तीर्थ की अगर बात की जाए, सतकुंभा तीर्थ हरियाणा में कहां रहेगा? सोनीपत में रहेगा। हाँ जी, कहां रहेगा? सोनीपत में रहेगा सतकुंभा तीर्थ। और सोनीपत के कौन से विलेज में रहेगा? खेड़ी गुज्जर गांव में रहेगा। कौन से गांव में रहेगा? खेड़ी गुज्जर गांव में रहेगा। एक बार सेशन को शेयर कर दो और वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट करो भाई कि आपको सेशन कैसा लग रहा है। शेयर कीजिए भाई सेशन को। हाँ जी, नेक्स्ट रहेगा और इंपॉर्टेंट रहेगा भाई। हाँ जी बच्चा, सोनीपत की अगर बात की जाए, जो सोनीपत रहेगा यहां पर क्या रहेगा? खिज्जर खां का मकबरा रहेगा। खिज्जर खां का क्या रहेगा? मकबरा रहेगा। तो खिज्जर खां का मकबरा आता है एग्जाम में, कहां रहेगा? सोनीपत में रहेगा। खिज्जर खां का मकबरा हरियाणा में कहां रहेगा? सोनीपत में रहेगा खिज्जर खां का मकबरा। एक बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन क्या रहेगा? जो खिज्जर खां रहेंगे ये सैयद वंश के, सैयद वंश के संस्थापक माने जाते हैं। ये सैयद वंश के क्या रहेंगे? संस्थापक रहेंगे। कौन? खिज्जर खां। तो इसका मकबरा हरियाणा में कहां रहेगा? सोनीपत में रहेगा। हाँ जी, नेक्स्ट आती है मामा भांजा की मजार हरियाणा में कहां रहेगी? मामा भांजा की मजार हरियाणा में कहां रहेगी? सोनीपत में रहेगी। हाँ जी बच्चा, कहां रहेगी मामा भांजा की मजार की अगर बात की जाए? सोनीपत में रहेगी। एक बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन क्या रहेगा भाई? चकोर पर्यटन स्थल के अंदर, हाँ जी, चकोर पर्यटन स्थल के अंदर, चकोर पर्यटन स्थल के अंदर, पर्यटन स्थल के अंदर हरियाणा में कहां रहेगा? सोनीपत में रहेगा। चकोर पर्यटन टूरिस्ट प्लेस हरियाणा में कहां रहेगा भाई? सोनीपत में रहेगा। हाँ जी, सोनीपत में एक जगह रहेगी जिसका नाम रहेगा गोहाना। हाँ जी बच्चा, कौन सा रहेगा? गोहाना रहेगा। सोनीपत में एक जगह रहेगी और उस जगह का क्या नाम रहेगा? गोहाना रहेगा। गोहाना से क्वेश्चन आता है। गोहाना की अगर बात की जाए, यहां पर पृथ्वीराज सिंह चौहान ने, पृथ्वीराज सिंह चौहान ने एक किला बनवाया था। एक किला बनवाया था पृथ्वीराज सिंह चौहान ने। किस राजा ने? पृथ्वीराज सिंह चौहान ने किला का निर्माण करवाया था गोहाना में। और गोहाना दूसरा फ़ेमस क्यों रहेगा भाई? गोहाना की अगर बात की जाए, गोहाना कहते हैं कि फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक ने यहाँ पर एक घटना को अंजाम दिया था। फिरोज शाह तुगलक के टाइम में एक कांड हुआ था और यहाँ पर कहते हैं कि इसने कुछ हिंदुओं के, कुछ हिंदुओं के हाथ कटवा दिए थे। कुछ हिंदुओं के हाथ कटवा दिए थे भाई, जो हिंदू मंदिर में पूजा किया करते थे, उन हिंदुओं के फिरोज शाह तुगलक ने क्या करवा दिए थे भाई? हाथ कटवा दिए थे। गोहाना कांड हुआ था फिरोज शाह तुगलक के टाइम में। हाँ जी नेक्स्ट आते हैं और इंपॉर्टेंट रहेगा भाई, पीर जमाल की मजार। पीर जमाल की मजार हरियाणा में कहाँ रहेगी? एग्ज़ाम में पूछेगा आपसे। हाँ जी बच्चा, ये कहाँ रहेगी? गोहाना सोनीपत में रहेगी। कहाँ रहेगी भाई? गोहाना सोनीपत में रहेगी। पीर जमाल की मजार की अगर बात की जाए तो हरियाणा में कहाँ रहेगी? गोहाना सोनीपत में रहेगी। हाँ जी नेक्स्ट आते हैं। सोनीपत के एमएलए सीटों की अगर बात की जाए, हाँ जी बच्चा, जो सोनीपत में एमएलए सीट रहेंगी, एमएलए सीट की अगर बात की जाए, सबसे पहले सीट रहेगी यहाँ पर सोनीपत, गोहाना। हाँ जी, सोनीपत, गोहाना, राई, बारोदा और गन्नौर। और एक क्या रहेगी भाई यहाँ की जो सीट रहेगी? हाँ जी बच्चा, खरखोदा सीट रहेगी। खरखोदा सीट रहेगी। खरखोदा क्या रहेगी? रिजर्व सीट रहेगी। सोनीपत की कौन सी सीट रिजर्व रहेगी? खरखोदा सीट क्या रहेगी भाई? रिजर्व सीट रहेगी। हाँ जी बच्चा, सोनीपत की कौन सी सीट रिजर्व रहेगी? खरखोदा सीट रिजर्व रहेगी। एक सेकंड भाई, इंक डालने भाई। हाँ जी बच्चा, तो सोनीपत की कौन सी सीट रहेगी भाई? खरखोदा सीट क्या रहेगी? रिजर्व रहेगी। आपको पता है हरियाणा में विधानसभा की कितनी सीटें रहेंगी? नब्बे सीटें रहेंगी। हरियाणा में विधानसभा की कितनी सीटें रहेंगी? नब्बे सीटें रहेंगी। और इन नब्बे सीटों में से कितनी सीटें रिजर्व हैं? सत्रह सीटें रिजर्व रहेंगी। सत्रह सीटें जो रहेंगी वो अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व रहेंगी भाई। और पाँच जिले ऐसे रहेंगे हरियाणा के जिनमें एक भी रिजर्व सीट नहीं रहेगी। वो पाँच कौन कौन से रहेंगे? सबसे पहले पंचकुला, हाँ जी बच्चा, चरखी दादरी, महेंद्रगढ़, मेवात और एक रहेगी फरीदाबाद। ये पाँच डिस्ट्रिक्ट रहेंगी जिनमें एक भी सीट क्या है, रिजर्व नहीं रहेगी। तो खरखोदा क्या रहेगी, रिजर्व सीट रहेगी। हाँ जी बच्चा, जो राई रहेगा हमारा, राई, राई में क्या रहेगा, Motilal Nehru, Motilal Nehru sports, sports school रहेगा और ये कहां रहेगा, राई सोनीपत में रहेगा। हाँ जी, कहां रहेगा, राई सोनीपत में रहेगा मोतीलाल नेहरू स्पोर्ट्स स्कूल। और अब इसको खेल विश्वविद्यालय के रूप में गो-, आ, मतलब, आ, बनाया जा रहा है भाई। मोतीलाल नेहरू राई स्पोर्ट्स स्कूल कहां रहेगा, राई सोनीपत में रहेगा। हाँ जी, दूसरा अगर हम बात की जाए जो गन्नौर रहेगा, हाँ जी बच्चा, जो गन्नौर रहेगा, गन्नौर से क्वेश्चन आता है भाई, यहां पर हरियाणा की सबसे बड़ी फल व सब्जी मंडी रहेगी। गन्नौर सोनीपत में हरियाणा की सबसे बड़ी फल व सब्जी मंडी रहेगी, कहां, गन्नौर सोनीपत में। और दूसरा यहां पर क्या रहेगी, हाँ जी बच्चा, भारतीय रेलवे की, भारतीय रेलवे की रेल कोच फैक्ट्री रहेगी। भारतीय रेलवे की क्या रहेगी, रेल कोच फैक्ट्री रहेगी, कहां, गन्नौर सोनीपत में। हाँ जी, कहां रहेगी, गन्नौर सोनीपत में रहेगी। हाँ जी, और ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है भाई, जलेबियां हरियाणा में कहां की फेमस रहेंगी, जलेबियां पूरे हरियाणा में जलेबियां कहां की फेमस रहेंगी, गोहाना सोनीपत की, गोहाना सोनीपत की रहेंगी जलेबियां। तो जलेबियों से क्वेश्चन आता है भाई, तो देसी घी की जलेबियां रहेंगी, हाँ जी बच्चा, और ये कहाँ की फेमस रहेंगी, गोहाना सोनीपत की रहेंगी। हाँ जी, कहाँ की रहेंगी, गोहाना सोनीपत की रहेगी। एक बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा का गांधी किसे कहते हैं, हरियाणा का गांधी किसे कहते हैं भाई, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, हरियाणा का गांधी किसे कहते हैं, तो हरियाणा का गांधी कहते हैं भाई मूलचंद जैन को। मूलचंद जैन को कहा जाता है हरियाणा का गांधी। किसे कहते हैं भाई, हरियाणा का गांधी मूलचंद जैन को कहा जाता है। एक बार एग्जाम में पूछा गया था, दीन बंधु, दीन बंधु छोटू राम, छोटू राम विज्ञान एवं, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ रहेगा, तो दीन बंधु छोटू राम विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान रहेगा हरियाणा में, और ये कहाँ रहेगा भाई, मुरथल सोनीपत में रहेगा, मुरथल गांव सोनीपत में रहेगा। हाँ जी बच्चा, मुरथल विलेज सोनीपत में रहेगा। और ये कब बना था, 1987 में, उन्नीस सौ सतासी में बना था दीन बंधु छोटू राम विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी केंद्र की अगर बात की जाए कहाँ रहेगा, मुरथल विलेज सोनीपत में रहेगा। कहाँ रहेगा, मुरथल गांव सोनीपत में रहेगा।
हाँ जी नेक्स्ट रहेगा और इंपॉर्टेंट रहेगा भाई। हाँ जी नेक्स्ट आता है और इंपॉर्टेंट रहेगा भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय। ये कहाँ रहेगा? भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय की अगर बात की जाए, ये खानपुर कला, खानपुर विलेज कहाँ रहेगा? सोनीपत में रहेगा। खानपुर विलेज सोनीपत में रहेगा भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय की अगर बात की जाए। हाँ जी बच्चा, ये कब बना था? ये 2006 में बना था। कब बना था भाई? 2006 में बना था भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय, हरियाणा का पहला, हरियाणा का पहला महिला विश्वविद्यालय रहेगा। महिला विश्वविद्यालय रहेगा भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय, हरियाणा का पहला महिला विश्वविद्यालय रहेगा। कहाँ रहेगा? खानपुर कला सोनीपत में रहेगा। हाँ जी नेक्स्ट आता है और इंपॉर्टेंट रहेगा। एक बार सेशन को शेयर कर दो भाई और वीडियो को लाइक कर दो। हाँ जी नेक्स्ट रहेगा और इंपॉर्टेंट रहेगा OP Jindal global university. OP Jindal global विश्वविद्यालय हरियाणा में कहाँ रहेगा? सोनीपत में रहेगा। हाँ जी बच्चा, ओपी जिंदल जो ग्लोबल विश्वविद्यालय रहेगा हरियाणा में, ये कहाँ रहेगा? सोनीपत में रहेगा। हाँ जी कहाँ रहेगा? सोनीपत में रहेगा। नेक्स्ट आता है ककरोई, ककरोई सूक्ष्म जल विद्युत परियोजना, ये कहाँ रहेगी भाई? ये सोनीपत की रहेगी। कहाँ की रहेगी? Sonipat district में रहेगी ककरोई सूक्ष्म जल विद्युत परियोजना, हरियाणा की सबसे छोटी, हरियाणा की सबसे छोटी, सबसे छोटी जल विद्युत परियोजना रहेगी। जल विद्युत क्या रहेगी? परियोजना रहेगी ककरोई सूक्ष्म जल विद्युत परियोजना की अगर बात की जाए, ये हरियाणा की सबसे छोटी जल विद्युत परियोजना रहेगी जो ककरोई विलेज सोनीपत में रहेगी। हाँ जी नेक्स्ट आता है और इंपॉर्टेंट रहेगा हरियाणा का पहला, हरियाणा का पहला आधुनिक नंदघर कहाँ खोला गया था? यानी आंगनबाड़ी के अंदर ये खोला गया था भाई हरियाणा का पहला आधुनिक नंदघर की अगर बात की जाए हसनपुर विलेज सोनीपत में, हसनपुर गांव सोनीपत में खोला गया था। हाँ जी कहाँ खोला गया था? हसनपुर गांव सोनीपत में खोला गया था हरियाणा का पहला नंदघर की अगर बात की जाए। हाँ जी नेक्स्ट रहेगा और इंपॉर्टेंट रहेगा मेघना मलिक।
मेघना मलिक भाई, बहुत फ़ेमस रही है मेघना मलिक। ये भी कहाँ की रहने वाली है? सोनीपत की रहने वाली इस मेघना मलिक की अगर बात की जाए, ये हरियाणा से कहाँ से रहेंगी? सोनीपत से रहेंगी। इसने एक टीवी सीरियल पर एक सीरियल आया था भाई, जो बहुत फ़ेमस हुआ था, ना आना इस देश लाडो। उसमें जो अम्मा जी का रोल अदा किया था, वो मेघना मलिक ने किया था। और मेघना मलिक की अगर बात की जाए, ये अभिनय में रहेगी, टीवी सीरियल से जुड़ी हुई है, सोनीपत की रहेगी। हाँ जी, नेक्स्ट आता है भाई दीपा मलिक। अगले रहेंगी जो करेक्टर, वो दीपा मलिक रहेगी। कौन रहेंगी भाई? दीपा मलिक रहेंगी। दीपा मलिक की अगर बात की जाए, ये भैंसवाल गाँव, भैंसवाल विलेज सोनीपत की रहने वाली है। ये भैंसवाल गाँव कहाँ की रहने वाली है? सोनीपत की रहने वाली है दीपा मलिक। हाँ जी, और इस दीपा मलिक की अगर बात की जाए 2016 पैरा ओलंपिक में 2016 पैरा ओलंपिक में, पैरा ओलंपिक में रजत पदक जीता था। इसने कौन सा मेडल जीता था भाई? रजत पदक जीता था किसने? दीपा मलिक ने। और ये कहां से रहेंगी? भैंसवाल गांव सोनीपत से रहेंगी। जी कहां से रहेंगी? भैंसवाल गांव सोनीपत से रहेंगी। हाँ जी, नेक्स्ट रहेंगे कुश्ती खिलाड़ी। एक कुश्ती खिलाड़ी रहेंगे भाई योगेश्वर दत्त। ये भी कहां से रहेंगे? सोनीपत से रहेंगे। हाँ जी बच्चा, कहां से रहेंगे? सोनीपत से रहेंगे। कुश्ती खिलाड़ी योगेश्वर दत्त की अगर बात की जाए, हरियाणा में कहां से रहेंगे? Sonipat district के रहेंगे। हाँ जी, नेक्स्ट आता है और इंपॉर्टेंट रहेगा, सोनीपत से, सोनीपत से अठारह सौ सत्तावन की, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो क्रांति का नेतृत्व किसने किया था भाई सोनीपत से अगर बात की जाए, बिसारत अली ने। किसने किया था? बिसारत अली ने किया था। हाँ जी बच्चा, किसने किया था? बिसारत अली ने किया था। क्रांति आपको पता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हरियाणा में चली थी वो अंबाला से चली थी। हाँ जी, कहां से चली थी? अंबाला से चली थी भाई। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो वीर शहीद हुए थे उनके स्मारक हरियाणा में कहां बनाए जा रहे हैं? अंबाला में बनाए जा रहे हैं। हाँ जी, कहां रहेंगे? अंबाला में रहेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जो शहीद हुए थे। हाँ जी, नेक्स्ट रहेगा दीपचंद ब्राह्मण। दीपचंद ब्राह्मण की अगर बात की जाए, जो दीपचंद ब्राह्मण रहेंगे भाई, हाँ जी बच्चा, ये भी कहाँ से रहेंगे? ये सेरी खांडा गांव सोनीपत के रहने वाले हैं। ये सेरी खांडा विलेज सोनीपत के रहने वाले हैं भाई। ये कहाँ से रहेंगे? सेरी खांडा गांव सोनीपत के रहने वाले हैं। दीपचंद ब्राह्मण की अगर बात की जाए, हाँ जी, एक बार इनसे क्वेश्चन आता है, इनको हरियाणा का कालिदास कहा जाता है। इनको हरियाणा का कालिदास कहते हैं।
इनको हरियाणा का कालिदास कहते हैं भाई किसे? दीपचंद बामण को, जो हरियाणा में क्या माने जाते हैं? सांगी माने जाते हैं। हाँ जी, क्या रहेंगे? सांगी रहेंगे। एक बार इनसे एग्जाम में क्वेश्चन आया था, इनके गुरु का नाम क्या रहेगा? इनके गुरु का नाम पूछा गया था सेठ छज्जूराम। सेठ छज्जूराम रहेगा भाई, इनके गुरु का नाम क्या रहेगा? सेठ छज्जूराम रहेगा। हाँ जी बच्चा, और इनको हरियाणा का कालिदास कहते हैं भाई, हरियाणा का कालिदास पूछा जाता है, और हरियाणा का शेक्सपियर, हरियाणा का शेक्सपियर भी इनको कहते हैं। हरियाणा का कालिदास और हरियाणा का शेक्सपियर कहते हैं किसे? दीपचंद ब्राह्मण को। हाँ जी, नेक्स्ट रहेंगे पंडित लक्ष्मीचंद। कौन रहेंगे? पंडित लक्ष्मीचंद रहेंगे। पंडित लक्ष्मीचंद की अगर बात की जाए, जाटी गांव सोनीपत के रहने वाले। कहां से हैं? जाटी गांव सोनीपत के रहने वाले हैं पंडित लक्ष्मीचंद। एक बार इनसे एग्जाम में पूछा गया था। हाँ जी, क्वेश्चन क्या रहेगा? इनको हरियाणा का सूर्य कवि कहते हैं, इनको हरियाणा का सूर्य कवि कहा जाता है, इनको हरियाणा का सूर्य कवि कहा जाता है पंडित लक्ष्मीचंद को। किसको कहा जाता है? पंडित लक्ष्मीचंद को कहा जाता है। हाँ जी, और इनको एक बार एग्जाम में पूछा गया था, इनको हरियाणा का या संगीत का, हाँ जी बच्चा, संगीत का तानसेन कहते हैं, संगीत का तानसेन भी कहते हैं। किसे कहते हैं? पंडित लक्ष्मीचंद को कहते हैं। हाँ जी, किसे कहते हैं? पंडित लक्ष्मीचंद को कहते हैं। और इनके गुरु कौन रहेंगे? गुरु रहेंगे इनके मान सिंह। कौन रहेंगे भाई? मान सिंह इनके गुरु रहेंगे। किसके? पंडित लक्ष्मीचंद के। हाँ जी, कौन रहेंगे? पंडित लक्ष्मीचंद के गुरु गुरु मान सिंह रहेंगे। हाँ जी बच्चा, सांग की अगर बात की जाए, सांग जो रहेगा हरियाणा में सांग लेकर आए थे किशन लाल भट्ट। किशन लाल भट्ट लेकर आए थे, किशन लाल भट्ट की देन रहेगी हरियाणा में सांग। जो हरियाणा में जो सांग होता है भाई, वो लेकर आए किशन लाल भट्ट मेरठ वाले। कहां वाले? मेरठ वाले। और ये जो सांग होता है बच्चा, सांग होता है लकड़ी के तख्तों पर, लकड़ी के तख्तों पर किया जाता है हरियाणा में सांग। हरियाणा में जो सांग किया जाता है वो लकड़ी के तख्तों पर किया जाता है। और आपसे पूछे हरियाणा का पहला सांग कौन सा था? हरियाणा का पहला सांग अगर आपसे एग्जाम में पूछे कौन सा रहेगा? शीला सेठानी रहेगा। हरियाणा का पहला सांग कौन सा रहेगा? शीला सेठानी रहेगा। हाँ जी, कौन सा रहेगा? शीला सेठानी रहेगा। हाँ जी, नेक्स्ट रहेगा और इंपॉर्टेंट रहेंगे, एकमात्र एकमात्र परमवीर परमवीर चक्र विजेता, एकमात्र परमवीर चक्र विजेता कौन रहेंगे? कर्नल होशियार सिंह।
कर्नल होशियार सिंह रहेंगे। और ये कर्नल होशियार सिंह की अगर बात की जाए, ये कहां से रहेंगे भाई? ये सोनीपत के रहने वाले। हाँ जी बच्चा, ये कहाँ के रहने वाले हैं? Sonipat district के रहने वाले हैं कर्नल होशियार सिंह। तो कहां से रहेंगे भाई? ये सोनीपत के रहेंगे, एकमात्र परमवीर चक्र विजेता। हाँ जी बच्चा, तो आज हमने Sonipat district को पढ़ा। एक बार कमेंट जरूर करना और वीडियो को लाइक करना भाई कि आपको आज का सेशन कैसा लगा। ठीक है बच्चा, थैंक यू.